नवस्कार और आप देखरें पालपाल सिर्शावासियों के लिए एक बड़ी ही खुश खबरी है नगर परिशत में डोर स्टेप सुरू सेवा सुरू कर दी गई है अब मात्रे 145 रुपे अदा कर सिर्शावासि इस सेवा का लाब ले सकेंगे अगर समय अवधी में इस सेवा का लाब नहीं दिया गया तो 500 रुपे जोर्माने का भी प्रावधान किया गया है पलपल सिर्शावासियों को घर बैठे नगर परिशत की सभी और उससे जुड़ी हुई सुविधायों पलब्द करवाने के लिए आज डोर सेवा स्टोप सेवा का लगुसा चिवालिया की एक बैठक कक्ष में सुरुवात किया गया प्रदेश में सिर्शा नगर परिशत एक ऐसी पहली परिशत है जहां पर डोर स्टेप सेवा सुरू की गई है वही नगर परिशत आयुक्त संगीता तेतरवाल ने इस योजना का सुभारम किया और नीजी सेवा प्रादाता के माध्यम से जानकारी दी जाएगी उन्होंने बताया कि सबी सेवा नीजी प्रादाता सेवा प्रादाता ही देंगे वहीं डोर स्टेप सेवा में चार सुविधाओं को शामिल किया गया है जिसमें जनम प्रमान पत्र, मृत्यू प्रमान पत्र और शादी प्रमान पत्र तथा परिवार पहचान पत्र शामिल है डॉर स्टेप सेवा के लिए लाभारती को 145 रुबे का शुल्क भुबतान करना होगा सिक्र ही अन्य सेवाओं को भी इसमें शामिल कर लिया जाएगा आप देखें पलपल की एक खास रिपोर्ट हरियाना की आई बिलीव ये पहली मिंसिपल काउंसिल है जहां पर इस तरह के सर्विस अवेलेबल है एंड आइ थिंग अंबाला कॉर्परेशन में पहले से ये चल रही है काउंसिल पहली है ये एंड अभी चार सर्विसेज हमने की है कोशिश करेंगे कि next month थक बाकि सारी सर्विसेज है वो इसके अदर include हम करते हैं हम चाहते हैं कि सारी सर्विसेज है वो cashless हो जाए तो ओर भी अच्छी बात है अगर कोई person still cash के अंदर देना चाहता है तो उसके लिए alternative facility रहेगी दूसरी चीज ये है कि इसके लिए किसी भी परसन को बहुत पढ़ा लिखा होने की जरुवत नहीं है कि पढ़ा लिखा हो तभी वो ओनलाइन उसके अंदर जाके अपलाई करें सिर्फ एक सिंपल अगर फोन कोल भी करेंगे तो भी सर्विसे मिलेगी हमारा जो सर्विस प्रवाइडर है हिंदी और इंग्विश दोनों लेंगवेज के अंदर अविलेबल रहेगा फोन पर भी रहेगा, वाटसप भी रहेगा, ओनलाइन भी रहेगा तो जिस भी मीडियम में public comfortable है उस मीडियम के अंदर service आपको मिलेगी है यह doorstep service है जिसमें हमारे municipality की जितनी भी services है हम कोशिश करेंगे कि वो सारी घर बेठे available हो जाएं public को इसमें यह 24 into 7 service है कोई भी वेक्ति अपनी convenience के according जिस वक्त पे चाहे हमारी services ले सकता है उसके लिए उसको हमारे office में आने की जरुवत नहीं है ना अपने office और वेस्ट करने की जरुवत है और अपने convenience के according जब वो अपने घर पे available हो तब हमारे service provider को घर पे बुला सकता है तो different तरह के birth certificate बनाने है, marriage का registration करवाना है और सूनर जो भी case related services जैसे property tax हो गया, house tax हो गया, rent services होगी वो भी हम इसके अंदर include करना चाह रहे हैं तो ऐसी services होने से public को भी make you want फाइदा रहेगा कि उससे अपना काम छोड़के office के अंदर जाना नहीं पड़ेगा दो तिन चकर युजूरी लग जाते हैं, कभी document जमा करवाने होते हैं, कभी service certificate लेना होता है तो time की बचत होगी, दूसरा corona का वक्त है, तो हम चाहते हैं कि public interaction है, वो भी minimum रहे तीसरी जब most important thing है कि जब man to man interaction minimum हो जाएगा तो corruption पर जो है लगाम रहेगी तीसरा जो चीज हम इसके उपर implement कर रहे हैं, कि वो है right to service act तो इसमें particular time period जो भी service के लिए निर्धारित है, उसी time period के अंदर उसको service की delivery होगी अगर नहीं होती है, तो penalty का provision है, और जो penalty है वो beneficiary को मिलेगा municipal committee के account में नहीं आएगा वो अगर किसी beneficiary को suppose 14 days के अंदर पर certificate मिलना था और नहीं मिला तो जो penalty है वो उसी beneficiary को provide की जाएगी तो ये काफी मुझे लगता है कि public convenience के लिए बहुत अच्छा important रहेगा ये मैं आपको भी doorstep का एक example देता हूँ, ये देखिए, ये हमारा सिर्षा doorstep WhatsApp services है इस पे मैं कुछ भी लिखता हूँ, मैं इस पे high लिख देता हूँ, मैंने इस पे ये नहीं लिखा है कि service चाहिए मेरे को मैंने high लिख दिए इस पे भेज़ दिया, अब इसका मेरे पास immediate reply आ जाएगा जैसी नेट से लेगा, ये देखो, इस पे चार service जा गई है मेरे, एक नमबर पे आपका जनम, second पे आपका जनम, marriage और उसके बाद आपका परिवार पहचान पतर है, इस से क्या है कि कोई भी इनसान easily कर सकता है, उसको कुछ भी पढ़ा लिखा नहीं है, ये पढ़ सकता है, वो एक दबा सकता है, एक दबाएगा तो आपका जनम, हम इसकी वाईड एड़ुटाइजमेंट करेंगे, जो एजिनसी हमने हाइर की है, उसके एग्रिमेंट में ही किया है, कि आप हर वाड में इसको पूरी एड़ुटाइजमेंट करेंगे, मुनादी करके भी करेंगे, इसके flareks और फे लगाएंगे, ताकि लोगों को जाग रोपो सारे नंबर कौन कोड़ से जारी किये हैं नंबर तीन नंबर जारी किये हैं हमने वाटसप नंबर है हमारा 7206959336 इंगलिश के लिए हिंदी के लिए 7206979336 और आपका जो ओन कॉल नंबर होगा वो 8901906925 इसके लिए सुलक हमने बहुत कम रखा है 145 रुपीज और पेनल्टी है अगर इसके जो डिलीवरी टाइम है उसके अंदर अगर डिलीवरी नहीं दे सकता तो इसका पेनल्टी है 500 रुपे हाँ जो असागी मैंने बताया वो डारेक्ट बेनिफिश्री के को जाएगी